हेलो अरविंद तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं S-Cross के बारे में। जिनको नहीं पता उन्हें बता दूं कि S-Cross Maruti Suzuki एक प्रीमियम कॉम्पैक्ट एसयूवी थी या फिर कह सकते हैं क्रॉसओवर एसयूवी थी, जिसे लास्ट ईयर ही डिसकंटिन्यू कर दिया गया था इसकी कम सेल्स के कारण। और हालांकि ग्लोबली मार्केट के अंदर इसका न्यू जनरेशन लॉन्च हो चुका है, लेकिन अभी तक इंडिया के अंदर इसके न्यू जनरेशन को लॉन्च नहीं किया है। तो इसके कुछ रेंडर डिजाइन आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि न्यू Generation S-Cross के रेंडर डिजाइन है। ये ओनली फॉर भाई रेंडर डिजाइन फोटोशॉप करके बनाया गया है। रियलिटी के अंदर ऐसा लुक शायद ना आए, डिफरेंट आएगा, लेकिन आप देख सकते हैं जो ग्लोबली इंडिया के अंदर जो नहीं आती है, ग्लोबली मार्केट के अंदर जो S-Cross लॉन्च हुई है उसका लुक्स भी डिफरेंट है न्यू जनरेशन का। जो इंडिया के अंदर डिसकंटिन्यू की गई थी भाई, वो उसके पहले जब लॉन्च किया था तो काफ़ी सारे लोगों का कहना था उसका जो लुक था भाई, फ्रंट लुक खासकर BMW जैसा था भाई। और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं इसकी जो ग्रिल है, इसकी जो हेडलाइट है वो भाई BMW के जैसी लगती थी और वो कहीं ना कहीं भाई उससे इंस्पायर्ड थी कह भी सकते हैं। अब जो न्यू Generation S-Cross आएगी भाई, उसका लुक रेंडर डिजाइन आपको कैसे लगे उसका भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। बात करें इस गाड़ी के लॉन्चिंग की तो भाई इंडिया के अंदर इस गाड़ी के लॉन्च होने के चांस काफ़ी कम है, क्यों भाई S-Cross के बाद S-Cross को डिसकंटिन्यू करके इस गाड़ी के स्थान पर भाई मतलब मारुति वालों ने ग्रैंड विटारा को लॉन्च किया है, जो कि हुंडई क्रेटा और किया सेल्टोस की कंपटीटर है। तो अब वापस से उसी सेम सेगमेंट के अंदर कोई भी न्यू गाड़ी लॉन्च करना तो भाई मारुति सुजुकी नहीं चाहेगी, वो एक अलग सेगमेंट के अंदर ही लॉन्च करेगी। तो अब जो जो लोग भाई जिन जिन को लोगों को भाई पसंद थी S-Cross, या फिर काफ़ी सारे जिन लोगों को पसंद नहीं थी, जो चाहते थे कि भाई इसका भी न्यू जनरेशन जो इंडिया के अंदर वापस आए, जो उन सब के लिए भाई एक झटका सा है भाई, क्योंकि new generation S-Cross India के अंदर शायद ही लॉन्च हो। अगर हो सकता है कंपनी अगर प्लान करे आने वाले टाइम के अंदर लॉन्चिंग के बारे में तो उस टाइम देखा जाएगा, क्योंकि हाल फिलहाल तो ऐसी कोई भी न्यूज़ नहीं है। न्यूज़ बस इतनी है कि न्यू जनरेशन जो S-Cross है वही इंडिया के अंदर लॉन्च नहीं होने वाली है। जो S-Cross थी भाई वो काफ़ी ज़्यादा ओवर रेटेड हो चुकी डिज़ाइन के मामले में, फीचर्स के बारे में, और हालांकि एक फुल साइज एसयूवी नहीं थी, एक क्रॉसओवर एसयूवी कह सकते हैं, जिसकी वजह से हुंडई क्रेटा और सेल्टोस को कम्पीट नहीं कर पाती थी। इसीलिए मारुति वालों ने इसे डिसकंटिन्यू करना ही सही समझा और इसकी जगह पर ग्रैंड विटारा को लॉन्च किया।